हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में और 12th में एक और क्वेश्चन हम लेकर आ चुके हैं लॉन्ग का। ये भी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है। क्या क्वेश्चन है, पढ़ते हैं, समझाते हैं इसके बारे में। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस आपको इस चैनल पर पूरा 12th का कंटेंट मिल जाएगा। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन थे उनको हम बता चुके हैं। अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है फिजिक्स की भी, केमिस्ट्री की भी और साथ ही इंग्लिश की भी। तो देखना चाहते हैं, लाभ उठाना चाहते हैं तो इसकी सबकी अलग अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर विजिट करिए। और साथ में भी बता देते हैं, यहाँ पर चल रहा है अनसॉल्व पेपर सॉल्व करा रहे हैं 2021 का सेट नंबर 2। इसके कई सारे क्वेश्चन हो चुके हैं। यहाँ पर लॉन्ग क्वेश्चन अब बचे हुए हैं और वेरी शॉर्ट बचे हुए हैं। लॉन्ग को कराने के बाद शॉर्ट को भी सॉल्व करा देंगे और ये सेट हमारा जैसे ही कंप्लीट होगा इसकी पीडीएफ जो है वो शेयर कर दी जाएगी टेलीग्राम पर। तो टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए Depth Study को, वहाँ पर सर्च कर लीजिए और ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि यहाँ जैसे ही इस वीडियो को शेयर करें वहाँ पर आप डाउनलोड करके अपना जो नोट्स है उसको भी अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। फिलहाल इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कराते हैं। क्वेश्चन क्या है, पढ़ते हैं। लिखा हुआ है कि p-n संधि में अवक्षय परत क्यों बन जाती है, ठीक है। फिर उसके बाद लिखा हुआ है कि उपयुक्त आरेख की सहायता से व्याख्या कीजिए। अवक्षय परत की चौड़ाई पर प्रभाव क्या पड़ेगा अगर अग्र अभिनत हो और यदि पश्च अभिनत हो। तो ये पूरा क्वेश्चन जो है वो लॉन्ग में आया हुआ है 5 नंबर में, इसको सॉल्व करना है। सबसे पहले आपको यही पता होना चाहिए कि p-n संधि क्या होता है, अवक्षय परत क्या होती है। नहीं पता है कोई बात नहीं है, डिटेल में बताते हैं इसके बारे में। सबसे पहले तो आपको इसके बारे में समझना पड़ेगा कि अवक्षय परत होता क्या है। ये तो बात की बात है, ये बनती क्यों है, पहले ये बात करेंगे ये होता क्या है, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक डायग्राम बना रखा है, ये देखिए कुछ इस तरीके से p-n संधि डायोड होता है। क्या होता है, एक साइड में P है, P टाइप का एक क्रिस्टल होता है, एक N टाइप का क्रिस्टल होता है, ठीक है। P का मतलब होता है, आपको ऐसे याद कराते हैं, P का मतलब होता है पॉजिटिव, ठीक है। पॉजिटिव का मतलब है प्लस, यानी कि धन आवेश। N का मतलब है यहाँ पर निगेटिव, ठीक है। तो निगेटिव का मतलब क्या है, माइनस। समझ में आ रहा है। तो क्या करेंगे, इस डायग्राम में क्या किया है, P वाले को हमने बैटरी से जोड़ दिया है प्लस से, ठीक है। बैटरी में आपको पता ही होगा दो तरीके के आवेश होते हैं, एक प्लस होता है, माइनस होता है। बड़ी वाली लाइन जो है वो शो करती है प्लस को और जो छोटी वाली लाइन है वो शो करती है माइनस को। इतना तो पता ही होगा, इंटर क्लास में आप आ गए हैं। तो P का मतलब पॉजिटिव, तो ये, ये किससे जुड़ेगा, पॉजिटिव वाले सिरे से। N का मतलब है निगेटिव, ये जुड़ेगा निगेटिव वाले सिरे से। कब, जब यहाँ पर हम अग्र अभिनत की बात कर रहे हैं। अग्र का मतलब है फॉरवर्ड बाइसिंग। यहाँ पर क्या हो रहा है, सबसे पहले P में क्या होते हैं, कोटर होते हैं। ये याद रखिए, जो भी हम आपको बता रहे हैं, P में क्या होते हैं, कोटर होते हैं। कोटर बोल लीजिए, होल बोल लीजिए, बात एक ही है, ठीक है। N में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन। तो बताते हैं क्या कहा गया है।
पी में होते हैं कोटर, तो कोटर को इस तरीके से बनाया गया है। एन में होते हैं इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पर पूरा भर दिया गया है। क्या होता है जब भी यहाँ से कोटर और एन से इलेक्ट्रॉन दोनों एक दूसरे की ओर चलने लगते हैं, ठीक है। क्या होता है, ये इधर की ओर जाता है, यहाँ से इलेक्ट्रॉन इधर की ओर आते हैं, मतलब एक दूसरे की ओर आते हैं और यहाँ पर आके जो है मिल जाते हैं, उदासीन हो जाते हैं। किस तरीके से देखिए, मान लिया प्लस वाला इधर आया तो इधर यहाँ पे प्लस प्लस हो जाएगा, आवेश प्लस प्लस हो जाएगा। इधर से क्या आ रहा है, इलेक्ट्रॉन आ रहा है, इलेक्ट्रॉन का मतलब है माइनस आ रहा है, तो यहाँ पर माइनस माइनस हो जाता है। तो इसके ही कारण क्या हो जाता है, यहाँ पर एक परत हो, परत बन जाती है जिसे कहते हैं अवक्षय परत। समझ में आया क्यों बन जाती है? क्योंकि P से इलेक्ट्रो कोटर और N से इलेक्ट्रॉन एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं, जिससे कि अवक्षय परत का निर्माण हो जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि विभव प्राचीर क्या होता है, ठीक है, विभव प्राचीर, तो जैसे ही अवक्षय परत बनती है तो यहाँ पर एक विभव उत्पन्न होता है जिसे विभव प्राचीर कहते हैं। तो ये भी क्वेश्चन बनता है, तो उसके बारे में भी बता दिया है, ठीक है, पूरा समझा दिया है क्या है। जब अग्र अभिनत होता है तब P से कोटर एन की ओर और एन से इलेक्ट्रॉन जो है वो P की ओर गति करते हैं, जिससे जो है वो अवक्षय परत बन जाती है। तो ये देखिए यही लाइन लिखी है यहाँ पर कि p-n संधि में P में उपस्थित कोटर N की ओर और N में उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो P की ओर गति करते हैं, इसीलिए p-n संधि में अवक्षय परत बन जाती है। p-n संधि क्या होती है, जब P टाइप का क्रिस्टल और N टाइप का क्रिस्टल दोनों को साथ में बनाते हैं, दोनों आपस में मिल जाते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, p-n संधि। संधि का मतलब ये होता है संधि कर लेना, मिल जाना आपस में या जुड़ना, ठीक है, ये समझ सकते हैं। तो दो चीज़ें जब आपस में जुड़ जाएंगी, दो का मतलब एक P और N आपस में जुड़ जाएंगे तो क्या कहलाएगी वो p-n संधि। और P में क्या होते हैं, कोटर होते हैं, ये हमेशा याद रखिएगा, P में क्या होते हैं, कोटर, कोटर या होल। और N में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन। तो ये तो हमने आपको अब बात करेंगे। अब देखिए इसका क्वेश्चन तो हमने सॉल्व कर लिया है कि यहाँ पर अवक्षय परत क्यों बन जाती है, और अब क्या करेंगे हम यहाँ पर व्याख्या करेंगे आरेख को बनाकर, ठीक है। कैसे व्याख्या करेंगे, तो देखिए आरेख तो बना ही हुआ है, दो तरीके के अभिनत होते हैं, एक होता है अग्र, एक होता है पश्च। अग्र का मतलब है यहाँ पर फॉरवर्ड, पश्च का मतलब है रिवर्स। तो हमने आपको अग्र वाला तो पूरा समझा दिया कि P वाला जो है वो बैटरी किससे जुड़ेगा, प्लस वाले से, N वाला किससे जुड़ेगा, माइनस वाले से। गति कैसी होती है, P से कोटर जाते हैं N की ओर और N से जाते हैं P की ओर। तो इसी के बारे में थोड़ा सा थ्योरी भी लिख देंगे, यानी इसकी व्याख्या कर देंगे। क्या व्याख्या करी कि p-n संधि डायोड के P टाइप के क्रिस्टल को बैटरी के धन ध्रुव से यानी कि पॉजिटिव से और N वाले क्रिस्टल को बैटरी के ऋण ध्रुव से जोड़ देते हैं। P से क्या होता है, कोटर N कोटर एन बी क्रिस्टल में कोटर और एन क्रिस्टल में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन एक दूसरे की ओर चलने लगते हैं या गति करने लगते हैं और आपस में मिलकर एक दूसरे से एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं। उदासीन का मतलब है, ये देखिए, जब इधर प्लस आएगा इधर माइनस आएगा तो अवक्षय परत जहाँ पर बनती है यहाँ पर कोई भी चलनशील आवेश वाहक नहीं होता है। चलनशील आवेश वाहक का मतलब है ना यहाँ पर कोटर होगा और ना ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होगा। क्यों? क्योंकि जब भी कोटर और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दोनों आपस में मिल जाएंगे तो क्या कर देंगे, एक दूसरे को उदासीन कर देंगे। तो ये भी क्वेश्चन बनता है कि अवक्षय परत में होते हैं, क्या होते हैं, या तो आप लिखेंगे कोई भी उसमें चलनशील आवेश वाहक नहीं होता है, यानी कि यहाँ पर कोई भी ना प्लस होता है ना माइनस, यानी कि ना ही कोई कोटर होता है और ना ही इलेक्ट्रॉन होता है। तो देखिए साथ साथ में जैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा उसके अकॉर्डिंग बताते भी जा रहे हैं। तो I hope समझ में तो आता जा रहा होगा और आपको याद भी करवा पा रहे होंगे। आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है और आपस में मिलकर एक दूसरे को उदासीन करने लगते हैं और इसमें जो धा इस इस प्रकार संधि डायोड में धारा का प्रवाह होता रहता है, यानी P जो है वो N की ओर जाते रहते, मतलब कोटर जो है वो इलेक्ट्रॉन की ओर जाते रहेंगे, इलेक्ट्रॉन जो है वो कोटर की ओर जाते रहेंगे, ऐसे ही जो धारा है वो पूरे जंक्शन में बहती रहेगी। अब बात करेंगे पश्च अभिनत की। पश्च में क्या होगा, बस थोड़ा सा डिफरेंस हो जाएगा, बताते हैं। अग्र वाले में क्या था, P जुड़ा हुआ था प्लस से, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, उल्टा होगा। पश्च का मतलब ही होता है उल्टा, तो यहाँ पर पश्च लिख कर आए या उत्क्रम लिख कर आए, ठीक है, उत्क्रम से भी पूछा जाता है कि उत्क्रम अभिनत, तो पश्च उत्क्रम बात एक ही है, यानी कि रिवर्स। तो इसमें क्या होगा, उल्टा सब कुछ होगा। P किससे जुड़ा होगा, माइनस से, N किससे जुड़ा होगा, प्लस से। फिर यहाँ पर लेकिन ये बात सभी में सेम रहेगी कि P में हमेशा क्या होते हैं, कोटर होते हैं, इसको इस तरीके से दिखाते हैं। N में हमेशा क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसको पूरा भरा हुआ दिखा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर भी देख लीजिए, P से यहाँ उसमें क्या था, अग्र वाले में एक दूसरे की ओर आकर्षित हो रहा था, यहाँ क्या होगा, उल्टा होगा, उल्टी गति करेंगे। P वाले जो है वो इधर की ओर गति करेंगे, N क्या होंगे, इधर की ओर गति करेंगे, यानी कि एक दूसरे से प्रतिकर्षण की, मतलब एक दूसरे के अपोजिट गति करेंगे। बीच में जैसा जो हमारा था अवक्षय परत तो उस वो वैसी ही बनी हुई है, ठीक है। और यहाँ पर जो है विद्युत क्षेत्र भी उत्पन्न हो जाता है। अब इसके बारे में डिटेल में लिखते हैं, व्याख्या करते हैं इसकी। थोड़ा सा बस रिवर्स है, रिवर्स है तो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, क्या बैटरी में चेंज हो जाएगा, और इसकी गति भी क्या हो रही है, प्रतिकर्षित हो रही है। तो लिखा है हमने इस प्रकार के संधि डायोड में पी टाइप के क्रिस्टल को हम किससे जोड़ते हैं, निगेटिव वाले से। P का मतलब तो पॉजिटिव होता है, लेकिन किससे जुड़ा हुआ है, निगेटिव से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं, रिवर्स बाइसिंग। और जो एन वाला क्रिस्टल है वो किससे जुड़ेगा, धन ध्रुव से जुड़ता है। फिर क्या लिखा हुआ है, और धारा का प्रवाह उत्क्रम अभिनत होता है, ठीक है। धारा का प्रवाह क्या होता है, उत्क्रम अभिनत। उत्क्रम का मतलब है उल्टा।
और संधि के बाहर एक वैद्युत क्षेत्र का मतलब है ई जो है वो उत्पन्न हो जाता है और अवक्षय परत की चौड़ाई बढ़ जाती है, जिससे धारा के प्रवाह के लिए बहुत ज़्यादा प्रतिरोध की आवश्यकता पड़ती है। जब एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में कर रहे हैं यहाँ पर गति, तो क्या होगा, जो बीच की अवक्षय परत है उसकी चौड़ाई भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। वहाँ पर क्या था, अग्र वाले में एक दूसरे की ओर गति कर रहे थे, तो यहाँ पर जाकर जो थे वो आ, सब कुछ उदासीन हो जा रहा था अवक्षय परत में। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, ये उल्टा सब कुछ हो रहा है, एक दूसरे से अलग अपोजिट डायरेक्शन में गति कर रहे हैं, तो अवक्षय परत की जो चौड़ाई है इसकी वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ये भी क्वेश्चन आता है। अभी इसी क्वेश्चन में था कि ये देखिए, अब क्वेश्चन आपको दिखाते हैं। क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि अवक्षय परत की चौड़ाई पर क्या प्रभाव पड़ेगा अगर अग्र अभिनत है और पश्च अभिनत है। अभी बताया पश्च अभिनत में क्या होगा, चौड़ाई क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और अग्र अभिनत में क्या होता है, लगभग जीरो होती है। तो इसके बारे में भी थोड़ा सा लिख दिया है यहाँ पर कि अग्र अभिनत में अवक्षय परत की चौड़ाई लगभग जीरो होती है और पश्च अभिनत में क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। क्यों जीरो होती है अग्र वाले में, क्योंकि यहाँ पर जाके क्या होते हैं, सारे इलेक्ट्रॉन और कोटर जो होते हैं वो उदासीन हो जाते हैं, तो इसीलिए कि जो चौड़ाई होती है वो लगभग जीरो हो जाती है। तो पूरा क्वेश्चन आपको अच्छे से समझा पाए होंगे, पूरा हमने डिटेल में बता दिया है और आशा करते हैं याद भी करा पाए होंगे। कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस क्लास में इतने ही रखते हैं, अगले क्लास में मिलेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन के संग। तब तक के लिए जय हिंद, जय।